Hello everyone, welcome back. आज मैं कुछ ऐसे English words लेकर आई हूँ जिनका यूज़ History में होता है और ये बड़े डिफ़िकल्ट वर्ड्स होते हैं। तो आज मैं इनकी Meaning बताने के साथ साथ उसे एक्सप्लेन भी करूँगी। So let's begin.
First word we have archaeology. Archaeology इसका मतलब होता है पुरातत्व शास्त्र। और पुरातत्व शास्त्र क्या चीज़ है ये भी समझ लीजिए। स्थलों की खुदाई और कलाकृतियों और भौतिक अवशेषों के विश्लेषण से मानव इतिहास और प्रागैतिहासिक अध्ययन, मतलब स्थलों की खुदाई करके या फिर कलाकृतियों या भौतिक अवशेषों का विश्लेषण करके जो मानव इतिहास का अध्ययन किया जाता है उसे हम English में कहेंगे archaeology. Archaeology, okay. Next word is archaeologist. Archaeologist इसका मतलब होता है पुरातत्ववेत्ता। और ये कौन होते हैं? मानव इतिहास और प्रागैतिहासिक अध्ययन करने वाले व्यक्ति को हम English में कहेंगे archaeologist. Okay, next word is excavate. Excavate एक वर्ब है और इसका मतलब होता है खोदना या फिर खुदाई करना, और इसकी सेकेंड और थर्ड फॉर्म होती है excavated. Okay, next word is remains. Remains इसका मतलब होता है अवशेष या खंडर, अवशेष या खंडर। Next word is pre history. Pre history, pre history means प्रागैतिहास, मतलब लिखित रिकॉर्ड से पहले का समय, यानी जब से लिखित में, अ, रिकॉर्ड रखा जाने लगा उससे पहले के टाइम को हम English में प्री History कहेंगे। Okay, next word is historian. Historian मतलब इतिहास लेखक, यानी इतिहास पढ़ने वाले और लिखने वाले को हम English में कहेंगे historian. Next word is monument. Monument इसका मतलब होता है स्मारक या फिर यादगार। प्रसिद्ध व्यक्ति या प्रसिद्ध घटना की याद में बनाई गई बिल्डिंग या ढांचा, इसे हम English में कहेंगे मॉन्यूमेंट। जैसे फॉर एग्जाम्पल ताजमहल एक मॉन्यूमेंट है। Okay, next word is fossil. Fossil, fossil का मतलब होता है जीवाश्म। और ये क्या चीज़ होती है? बहुत लंबे समय से चट्टानों में सुरक्षित हड्डी का ढांचा, पौधे या जो जानवरों का ढांचा है उसे हम English में कहेंगे fossil. Fossil. Next word is inscription. Inscription इसका मतलब होता है शिलालेख या अभिलेख। और ये क्या चीज़ होती है? दीवारों, पत्थरों, खंभों और धातुओं पर खोदकर लिखी गई इबारत, इसे हम English में कहेंगे inscription. Okay, next word is एडिक्ट। एडिक्ट इसका मतलब होता है आज्ञा पत्र या अध्यादेश या शाही फरमान, यानी शासकों द्वारा जारी किए गए शाही फरमान का लिखित रिकॉर्ड, यानी जो रिटन फॉर्म में रूलर्स, अ, जो इशू करते थे शाही फरमान और उसे रिटन फॉर्म में रखा जाता।
Next word we have domestication. Domestication ये word एक नाउन है और इसका मतलब होता है पालतू बनाने का काम। Okay, next word is sculpture. Sculpture मतलब मूर्ति कला या मुजस्समा, यानी मुजस्समा को भी स्कल्पचर कह सकते हैं और मूर्ति बनाने के काम को भी, मूर्ति बनाने के कला को भी। Next word is megalith. Megalith यानी बड़ा पत्थर, मेगा मीन्स बड़ा और लिथ मीन्स पत्थर, मेगालिथ मीन्स बड़ा पत्थर। Next word is palaeolithic age. Palaeolithic age मतलब पुरापाषाण काल या ओल्ड स्टोन एज। पैलियो मतलब होता है ओल्ड यानी पुराना और लिथिक मीन्स होता है स्टोन यानी पत्थर। पैलियोलिथिक मतलब पुरापाषाण। Next word is mesolithic age. Mesolithic age मतलब मध्य पाषाण काल यानी मिडिल स्टोन एज। मेसो मतलब होता है मध्य यानी middle. Next word is neolithic age. Neolithic age मतलब नवपाषाण काल या new stone age. Okay, next word is artefacts. Artefacts मतलब कलाकृतियाँ या नमूने, ऐसी कलाकृतियाँ या नमूने जो मानव इतिहास को आकार देते हैं, उन्हें हम English में कहेंगे artefacts. Okay, next word is gatherer. Gatherer मतलब संग्रहकर्ता या इकट्ठा करने वाले। जो आदि मानव होते थे वो खेती नहीं करते थे, तो भोजन के लिए वो जंगलों से फलों को इकट्ठा करते थे, इसलिए उन्हें गैदरर कहते हैं। Next word is discovery. Discovery मतलब खोज, खोज। Next word is revolution. Revolution मतलब क्रांति या इनकलाब। Okay, next word is epigraphy. Epigraphy इसका मतलब होता है अभिलेख या शिलालेख का अध्ययन, यानी अभिलेखों या शिलालेखों के अध्ययन को हम English में कहेंगे epigraphy. Okay, next word is epigrapher या फिर एपिग्राफिस्ट। इसका मतलब होता है शिलालेखों या अभिलेखों का अध्ययन करने वाला व्यक्ति। Okay, next word is numismatics. Numismatics मतलब मुद्रा शास्त्र यानी मुद्रा या सिक्कों का अध्ययन। मुद्रा या सिक्कों के अध्ययन को हम English में कहेंगे numismatics. Okay, next word is dynasty. Dynasty मतलब राजवंश। किसी एक ही परिवार से एक के बाद एक शासन करने वाले व्यक्तियों को वंश कहते हैं। Okay, next word is
मैन्यूस्क्रिप्ट, मैन्यूस्क्रिप्ट मतलब हस्तलिपि या हस्तलेख, यानी हाथ से लिखी हुई पुस्तक या दस्तावेज को हम English में कहेंगे manuscript. Manuscript. Next word is secular literature. Secular literature मतलब धर्मनिरपेक्ष साहित्य, यानी धर्म से संबंध न रखने वाले साहित्य को हम English में कहेंगे secular literature. Okay,
Thanks for watching and don't forget to subscribe the channel.